नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का कंपटीशन Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं छत्तीसगढ़ CGPSC Mains answer writing, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं आपके लिए किसका पेपर सिक्स पार्ट थ्री में, जिसमें आपके लिए आता है आपके लिए सोशल एस्पेक्ट ऑफ छत्तीसगढ़, या इसी को बोला जाता है छत्तीसगढ़ का सामाजिक परिदृश्य। इस सामाजिक परिदृश्य में आज के जो आपके लिए टॉपिक है, यहाँ से हम दो नंबर, चार नंबर, आठ नंबर और पंद्रह नंबर के क्वेश्चन देखने वाले हैं। सबसे पहले तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि आज की इस वीडियो में क्या आपके लिए खास होने वाला है। हालांकि ये जो आपके लिए जो टॉपिक है आप कभी ना कभी प्रीलिम्स में पढ़े होंगे और बहुत अच्छे से पढ़े होंगे, लेकिन जब वो बात आती है Mains में तो सर अगर कोई टॉपिक छोटा है तो उसको बड़ा कैसे बनाया जाए और किसी चीज के बारे में अगर हम इतना जानते हैं तो उसको इतना कैसे किया जाए, ये आपके लिए एक टास्क हो जाता है। तो देखिए, सबसे पहले अपन आप क्वेश्चन देखें तो कुछ क्वेश्चन के ऊपर अपन चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है, आज मैं बात करने वाला हूं किसके ऊपर, छत्तीसगढ़ के लोक पर्व के ऊपर। तो छत्तीसगढ़ के लोक पर्व में सबसे पहले क्या आता है कि हरितालिका, मतलब आपको बोल रहा है तीजा। तीजा का महत्व क्या है, छत्तीसगढ़ में छेरछेरा त्योहार पर प्रकाश डालिए, भोजली का महत्व लिखिए, छत्तीसगढ़ में गौरा गौरी पर्व का वर्णन कीजिए और छत्तीसगढ़ के प्रमुख त्योहारों का उल्लेख कीजिए, किसी एक त्योहार के बारे में विस्तार से समझाइए। देखिए, एक आपको और प्रश्न ऐसा बन सकता है कि छत्तीसगढ़ के जितने आपके लिए त्योहार हैं उसके ऊपर विस्तार से चर्चा कीजिए, और ये आपके लिए पंद्रह नंबर का एक क्वेश्चन बन सकता है और बिल्कुल बन सकता है। तो चलिए भाई, अब हम अगर इसको देखने का, इसको अगर डील करने का कोशिश करें तो कैसे बेहतर रूप में इसको डील कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हमको क्या करना है, इसके लिए एक फ्रेम का निर्माण करना है। ये फ्रेम का निर्माण क्या चीज होता है, देखो आप अपन किसी भी चीज को पढ़ना चालू करेंगे तो उसका एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है, तो हम उस बेसिक स्ट्रक्चर के ऊपर बात करें। देखिए, सबसे पहले अगर हम लोग चलते हैं किसके लिए, संरचना में, तो सबसे पहले आपको क्या लिखना है, तिथि। मैं आपको क्या बता रहा हूं, अगर कोई क्वेश्चन दो नंबर में आया, चार नंबर में आया, आठ नंबर में आया, तो अपन क्या करते हैं, आठ नौ दस पॉइंट बना लेते हैं कि उन पॉइंट्स में अपन उसको क्या करेंगे, डील करेंगे। तो सबसे पहले अपन क्या रखते हैं, तिथि या डेट। दूसरा ये देखेंगे कि ये जो पर्व है वो कौन मना रहा है। अगला ये देखेंगे किसके लिए मनाया जा रहा है, कुछ कामना होगा। जैसे अपन क्या करते हैं, पीएससी का तैयारी करते हैं तो हमारा ऐसा रहता है ना कि सर अगर हम सेलेक्ट होंगे तो जाने के बाद क्या करेंगे, छत्तीसगढ़ महतारी की सेवा करेंगे। तो हमको उसी चीज को देखना है कि इसमें अगर कोई पर्व सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो कोई फेस्टिवल सेलिब्रेट किया जा रहा है, तो उसका कोई ना कोई आपके लिए वेल विश होगा, और कोई ना कोई उसका कामना होगा, तो किस कामना से किया जा रहा है, किसके लिए मनाया जा रहा है। उसके बाद हम देखेंगे इसमें क्या कोई प्रकार के प्रतियोगिता का आयोजन होता है क्या, कोई कंपटीशन आयोजित की जाती है क्या, ये देखेंगे। इसमें हम देखेंगे कि क्या किसकी पूजा की जाती है, और पूजा करते हैं तो अगर कोई त्योहार मना रहे हैं तो अपन कोई व्यंजन बनाएंगे, कोई रेसिपी बनाएंगे, या इसमें किसी भी प्रकार का विशेष प्रसाद बनाया जाएगा, तो हम ये देखेंगे कि <clears throat> प्रसाद किसका बनाया जाता है। उसके बाद हम देखेंगे क्या इसका कोई विशेष संज्ञा है क्या, जैसे हरेली को बोला जाता है क्या छत्तीसगढ़ का पहला त्योहार, तो छत्तीसगढ़ का पहला त्योहार तो ये इसके बारे में स्पेशलिटी है, और उसके बारे में फिर लास्ट में लिख देंगे अपन क्या विशेष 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 है। और संज्ञा के पहले लिखने के पहले एक और चीज आ सकता है, उसी को अपन बोलेंगे चित्रकारी। किसी प्रकार की कोई पेंटिंग होती है क्या, उसके बाद इसके बारे में कुछ संज्ञा और उसके बारे में याद रखना है। लास्ट में अपन को लिख लेंगे विशेष। कोई ना कोई हमारे पास ऐसी चीजें होंगी जिसके बारे में हम इतने पॉइंट्स में अपन उसको लिख सकते हैं। अब देखिए, अगर मैं पहला आपके लिए टॉपिक डील करूं, देखिए अभी तक प्रश्न यहाँ से किस प्रकार से आए पिछले पांच साल में, हरितालिका, मतलब पहला आपके लिए क्वेश्चन बन सकता है। यहाँ से दो क्वेश्चन अभी आपको एकदम इजिली जनरेट होगा। मैं आपको छह सात क्वेश्चन को डील करके दिखाऊंगा, लेकिन पहले अपन देखते हैं कि अगर अक्ति को मैं लूं, उसके बाद मैं हरेली को लूं, तो हरेली को आपको पूछने का दो नंबर में, चार नंबर में और आठ नंबर में प्रॉपर आपके लिए संभावनाएं बनी हुई हैं। तो देखिए इसको अगर मैं सबसे पहले किसको लूं, अक्ति, तो अक्ति में सबसे पहले पर अगर किसके लिए बात करें, तिथि के लिए, किसका डेट क्या है करके, तो अक्ति क्या होता है, ये आपके लिए बैसाख, बैसाख शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाया जाता है जी, तृतीया को मनाया जाता है। दूसरा, इस दिन में अगर आप देखोगे तो पूजा, पूजा किसका होता है इसमें, इसमें आपके लिए पूजा होता है विष्णु जी का। इसमें पूजा होता नहीं, अपन एक काम करते हैं, कैसे जैसे जैसे अपन पहले तिथि, दूसरा सॉरी पहले अपन तिथि, दूसरा अपन देखें इसी में कि इसको कौन मनाता है। तो अगर कौन मनाता है तो कौन मनाता है इसको, अविवाहित कन्याएं, अविवाहित कन्याएं, अविवाहित कन्याएं मतलब जिसको अपन निब्बियां बोलते हैं, उनके द्वारा मनाया जाता है। तीसरा पहला तिथि, दूसरा कौन मनाता है, तीसरा किनके लिए, तो ये जो हमारे पास निब्बियां होती है या अविवाहित कन्याएं होती है वो आपके लिए क्या, मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए, मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए, मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए क्या करती है, एक व्रत रखती है। अब इसमें बोलोगे कि सर इसमें कोई विशेष रस्म होता है क्या? हाँ, तो इसमें एक विशेष रस्म, एक विशेष रिचुअल होता है। उसमें क्या होता है, पुत्रा पुत्री विवाह होता है, पुत्रा पुत्री विवाह, पुत्रा पुत्री विवाह होता है। और इस दिन अगर आप देखा जाए तो इसमें कुछ बनाया जाता है क्या विशेष रूप से करके, तो व्यंजन तो अपन कुछ देखते नहीं, इसमें चित्रकारी कुछ होती नहीं। अगर इसमें अगर जयंती विशेष रूप से देखा जाए तो विशेष रूप से इसमें क्या आता है आपके लिए, परशुराम जी की, परशुराम जी की <clears throat> क्या होती है, जयंती होती है।
अब देखिए <coughs> हम क्या बोल रहे हैं इसमें अविवाहित कन्या, और इसमें एक विशेष और बात होती है कि ये अक्ति जो है इसी को बोला जाता है अक्षय तृतीया। अगर ये अक्षय तृतीया को देखा जाए तो ये हमको देखिए अक्षय मतलब क्या होता है, जिसका क्षय नहीं होता उसी को अपन क्या बोलते हैं, अक्षय। तो इसमें क्या होता है, कोई भी चीज अगर आप क्या करते हैं, कोई भी नया कार्य, तो कोई भी नया कार्य के लिए क्या होता है, ये एकदम स्पेशल विशेष होता है, शुभ होता है आपके लिए। अगर आप विशेष देखा जाए भाई तो जीवन में आदमी को शादी क्या है, एक करना चाहता है। कई लोग बोलते हैं सर दस शादी करेंगे करके, जो विवाहित लोग हैं उनसे आप पूछोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई एक तो हम झेल ना पा रहे हैं, हम दस शादी कहाँ से करेंगे करके। तो हमको याद रखना यहाँ विशेष ये विवाह के दृष्टिकोण से, विवाह के दृष्टिकोण से, विवाह के दृष्टिकोण से वर्ष का सबसे मंगलकारी तिथि होता है, मंगलकारी तिथि। अब देखिए ये हमको याद रखना है कि इसमें आपके लिए अक्ति में, अब अक्ति को अपन बिना किसी, अब देखो जैसे इसमें क्या कर रहे हैं, पुत्रा पुत्री विवाह कर रहे हैं तो इसमें मंडप निर्माण भी तो होता होगा क्या, तो ये जो मंडप निर्माण होता है ये किससे होता है, आम की टहनी से। अब देखिए अगर मैं इसके ऊपर ज्यादा कुछ बात ना करूं और इसको दो नंबर और चार नंबर में लिखने की कोशिश करूं तो मेरे पास बहुत सारे, अगर दो नंबर और चार नंबर में लिखूं तो मेरे पास पर्याप्त डेटा है। देखिए अगर मैं दो नंबर में लिखूं तो कोई भी आपके लिए चार पॉइंट, पहले तो तिथि होना चाहिए, दूसरा कौन मनाता है, तीसरा किसके तिस, किसके लिए मनाया जाता है, इसमें कुछ विशेष रस्म होता है क्या और कोई विशेष चीज होता है क्या, तो अपन इसको अक्ति के बारे में डिफाइन कर सकते हैं। देखिए तो अगर मेरे को अक्ति को लिखना है तो अगर मैं ये पहले दो नंबर में लिखूंगा तो ऐसे, और इसी को दो प्लस दो में लिखूंगा और चार नंबर में लिखूं तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ। अक्ति यह वैशाख शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाया जाता है जिसे अक्षय तृतीया भी कहते हैं। अविवाहित कन्याओं के द्वारा पुत्रा पुत्री का विवाह आयोजन किया जाता है। इसमें अविवाहित कन्याएं अपने मनचाहे वर की प्राप्ति के लिए क्या करती हैं, व्रत रखती है। और भगवान आपके लिए किसका, विष्णु, भगवान विष्णु के छठे अवतार परशुराम जी का इसमें जयंती भी मनाया जाता है। अक्ति विवाह के दृष्टिकोण से वर्ष का सर्वश्रेष्ठ दिन होता है तथा इसमें आम की टहनियों से मंडप बनाया जाता है। इस दिन भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। सोना चांदी गृह उद्घाटन आदि बेहद शुभ आपके लिए दिन होता है। तो कोई भी आदमी क्या करता है जी, जब कोई बिजनेस चालू करेगा तो वो क्या चाहेगा कि वो लाइफ लॉन्ग चलते रहे, बढ़िया पूरा जीवन भर चलते रहे और बैठ के मस्त खाते रहे। तो इस दिन अगर कोई भी काम करोगे तो शादी इसीलिए इस दिन किया जाता है ताकि शादी का आपका क्षय ना हो। जिस दिन अक्ति के दिन अगर किसी का शादी होता है तो डाइवर्स फाइवर्स नहीं होता, ये चीजें। तो अपन अगर दो नंबर में लिखे तो ऐसे, चार नंबर में लिखे तो ऐसे। तो पहले किसी भी चीज को अगर लिखे तो ज्यादा से ज्यादा डेटा उसमें डालने का कोशिश करे। अगर वही क्वेश्चन आपके लिए चार नंबर में आता है तब हमको थोड़ा सा उसके ऊपर क्या करना है, उसी को जो पिछला पॉइंट रहेगा उसी को एलिब्रेट कर देना है। अब अगला ये हमारे लिए अक्ति हो गया। अक्ति के बाद अगर हमको देखना है मान लो हरेली, कि सर हरेली क्या होता है, तो देखिए हरेली का आपको आने का चांसेस है दो नंबर और चार नंबर में एकदम डैम श्योर, क्योंकि पिछले पांच साल में क्वेश्चन नहीं आया। तो अगर अभी क्वेश्चन पूछेगा तो आपको हरेली पूछ सकते हैं, आपको अक्ति पूछ सकते हैं। अक्ति, अक्ति में हरेली, हरेली में सबसे पहले तिथि देख लेते हैं। तो ये कब मनाया जाता है आपके लिए? सावन अमावस्या में। तो सावन अमावस्या में मनाया जाता है। अब बोलोगे सर ये किसका है, तो ये कौन मनाता है, तो ये कौन मनाता है, तो कौन मनाता है, ये कृषकों का पर्व है, कृषकों का पर्व। अब बोलोगे सर कृषकों का कैसे पर्व है, तो जो हरेली वर्ड है ये हरियाली वर्ड से बना है, हरियाली। तो ये अपन को याद रखना हरियाली, तो ये याद रखना हरेली, आपको याद रखना हरियाली। कृषकों का पर्व है, तिथि आपके लिए क्या है, सावन अमावस्या। अब ये क्यों मनाते हैं, किन के लिए मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, तो ये अच्छे फसल की कामना के लिए, अच्छे फसल की, अच्छे फसल की कामना के लिए। तो ये हमको याद रखना है कि अच्छे फसल की कामना की जाती है, सावन अमावस्या कृषकों का पर्व है। अब क्यों मनाया जाता है, अब अगला देखना है हमको यहीं पे आगे बढ़े जी, तो तिथि कौन और क्यों। उसके बाद अब देखेंगे कि हरेली में क्या होता है। अब ये किसानों का पर्व है और छत्तीसगढ़ में अभी 82% लोग क्या है, किसान है, इसीलिए हरेली को क्या बोला जाता है, छत्तीसगढ़ का पहला लोक पर्व, फर्स्ट फोक फेस्टिवल, पहला लोक पर्व माना जाता है इसको। तो ये हमको याद रखना है जी, ठीक। तो अपन को क्या याद रखना, पहले, उसके बाद किसका, उसके बाद क्यों। अब इसमें देखोगे कि इसमें क्या चीज होता है, क्या इसमें कोई चित्रकारी होती है क्या? बिल्कुल चित्रकारी होती है। घर के बाहर में, घर के बाहर में क्या किया जाता है, प्रेत आत्माओं से, प्रेत आत्माओं से रक्षा के लिए, प्रेत आत्माओं से रक्षा के लिए अपन क्या करते हैं, इसी में आपके लिए गोबर से, गोबर से क्या बनाया जाता है, प्रेत बनाया जाता है। उसी प्रेत, और ये प्रेत बनाती कौन है हमारे लिए, महिलाएं बनाती है। तो इसी को याद रखना, इसी को क्या बोला जाता है, सवनाही चित्रकारी। अब बोलोगे कि सर इसमें किसी प्रकार का लोक व्यंजन या किसी प्रकार का रेसिपी बनता है क्या, तो हाँ, इसमें हमारे लिए क्या बनता है, गुरहा चीला। अब बोलोगे सर गुरहा चीला, तो ये बोल रहा है गुरहा, गुड़ मतलब होता है गुड़ और चीला, तो चीला अधिकतर आप देखे होंगे तो आपको व्हाइट कलर का चीला खाए होंगे जो आपके लिए चावल से बनता है, लेकिन बात हो रही है गुड़हा चीला का, तो ये गुड़ और दूसरा गेहूं आटा से बनता है। गुड़ और गेहूं आटा से बनने के कारण ये क्या रखता है, ये भूरा कलर रंग में दिखता है, भूरा रंग में दिखता है, ब्राउन कलर दिखता है और स्वाद में मीठा होता है, तो मीठा होता है। तो ये हमको याद रखना यहाँ से व्यंजन में। अरे या सुनो, तो व्यंजन हो गया, चित्रकारी, क्योंकि अब अपन को इसमें बोला था कि इसको कोई विशेष, तो विशेष में अपन पढ़ चुके हैं, इसको क्या बोला जाता है, छत्तीसगढ़ का पहला लोक पर्व बोला जाता है ये। तो ये आपको याद रखना किसानों का पर्व। अब देखो हमारे पास दो जातियां होती है और ये आपके लिए लिखा है सावन, मतलब सावन उसी टाइम में चलता रहता है आपके लिए अगस्त, और सावन में ही सर्वाधिक वर्षा होती है। जब मरे जी आपके लिए पानी गिरेगा तो आपके लिए क्या होगा, वायरल फैलने का आपके लिए जो संभावना रहेगा बहुत ज्यादा रहेगा। तो इसमें क्या होते हैं हमारे पास आपके लिए वो होती है एक जाति, निषाद जाति। ये निषाद लोग क्या करते, सॉरी हमारे पास क्या होते हैं, राउत लोग होते <coughs> ये राउत लोग आते हैं और घर के दरवाजों में, घर के दरवाजों में क्या करते हैं आपके लिए, नीम का पत्ता, नीम का जो पत्ता होता है या नीम की जो टहनियां होती है, ब्रांचेस होती है, उसको क्या कर देते हैं, डाल देते हैं ताकि बैक्टीरिया ज्यादा फ्लो ना करे। और हमारे पास एक होता है लोहार या लुहार जनजाति, अरे यार सुनो, ब्लैक स्मिथ बोलते हैं। तो ये जो ब्लैक स्मिथ लोग रहते हैं घर में क्या करते हैं आपके लिए लोहे का पट्टा लगाते हैं। लोहे का पट्टा इसलिए लगाया जाता है ताकि इसमें क्या हो आपके लिए आ, क्या बोलना चाहिए, नजर ना लगे करके। तो ये हम अगर सब चीजों को कंपाइल करने का कोशिश करें तो हम कैसे कर सकते हैं। देखिए अगर दो नंबर, पहले हमको सिर्फ क्या लिखना है, तिथि लिखना है। तो पहले हमको याद रखना हरेली सावन अमावस्या को मनाया जाता है। दूसरा किसानों का और छत्तीसगढ़ का प्रथम पर्व, अगर मैं इसको लिखता ये किसानों का पर्व है, उसके बाद दूसरे में लिखता है यह छत्तीसगढ़ का प्रथम पर्व की संज्ञा है, ये हमारे जगह को खाता, तो हमको इसको थोड़ा देख के अपन को करना है। किसानों का पर्व, इसमें कृषि उपकरण जैसे हल, टंगिया, कुटकी दाई आदि की पूजा की जाती है। गोबर में क्या किया जाता है, सवनाही चित्रकारी किया जाता है। और इसमें व्यंजन के रूप में क्या, गुरहा चीला का क्या किया जाता है, निर्माण। अब इसी क्वेश्चन को चार नंबर, तो पहले जो दो नंबर है ये सेम टू सेम लिख दीजिए पहले जैसे। उसके बाद इसमें गुरहा चीला को थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए कि ये गेहूं और गुड़ से बना जाता है, स्वाद में मीठा होता है। और इसमें हम क्या बोले थे, राउत द्वार जाति द्वारा आपके लिए नीम की टहनियां और लुहार या लोहार जनजाति के द्वारा या ब्लैक स्मिथ के द्वारा घर में क्या की जाती है, आपके लिए लोहे की पट्टी लगाई जाती है। और इसी हरेली पर्व को क्या बोला जाता है, गेड़ी पर्व भी बोला जाता है। तो इस प्रकार आप इसको दो नंबर से चार नंबर में क्या कर सकते पढ़ सकते हो। चीजें वही करना है जो पहले लाइन में अपन लिखेंगे उसको दूसरे लाइन में अपन क्या करेंगे, एलिबरेट करने का कोशिश करेंगे। बोलो ये सुनो, आगे बढ़े क्या। अगर आपको चीजें अच्छी लग रही हो तो मैं आपसे जरूर चाहूंगा कि एक लाइक एक कमेंट छोड़े कि सर आप पढ़ा भी रहे और चीजों को ऐसे हम क्या करते हैं, कुछ गलतियां करते हैं उसके वजह से आपके नंबर कम आते हैं और वही एक नंबर या दो नंबर या पांच नंबर कई बार होता है हम सिलेक्शन से वंचित हो जाते हैं, या कई बार हम देखते हैं कि उसी से हमारा एक बड़ा जो पोस्ट होता है वो छूट के हमको उसी में क्या होता है एक छोटा सा पोस्ट मिल जाता है। तो हमको लिखते समय बहुत ध्यान रखना है कि कौन से शब्दों का चयन करना है, कौन से वर्ड्स का सिलेक्शन करना है, कहाँ कहाँ अंडरलाइन करना है और कैसे हम इन चीजों को लिख सकते हैं करके। बोलो ये सुनो, आगे बढ़े क्या। अब अगला अगला अगर मैं चलूं तो अगला मेरे लिए है भोजली। तो भोजली आपके लिए आया हुआ है। अब बोलोगे कि सर भोजली भोजली क्या चीज होता है, देखना भोजली तो अपन को याद रखना भोजली कब बोया जाता है, तो सबसे पहले तो अपन को क्या याद रखना है, इसका तिथि, तो इसी याद रखना सावन शुक्ल पक्ष, सावन शुक्ल पक्ष आपके लिए कब, नवमी में इसका क्या किया जाता है, भोजली का रोपण किया जाता है, भोजली का रोपण। अब इसका विसर्जन बोलोगे कि सर इसको इसको ठंडा कब करते हैं, तो इसका अगर क्या करना चाहिए, भादो शुक्ल पक्ष प्रथमा, भादो सॉरी भादो कृष्ण पक्ष प्रथमा, इसमें क्या किया जाता है, भोजली का विसर्जन किया जाता है, भोजली का विसर्जन। तो ये अपन को याद रखना है भोजली का विसर्जन, और उधर याद रखना अपन को भोजली का रोपण। अब ये कौन मनाता है, तो ये क्या करते हैं, इसको अविवाहित भाई बहनों के द्वारा, अविवाहित भाई बहनों द्वारा, भाई बहनों द्वारा क्या किया जाता है, मनाया जाता है। तो आपको याद रखना अविवाहित भाई बहनों के द्वारा। अब देखो ये विसर्जन होता है, तो विसर्जन के टाइम में भी क्या करते हैं, यही अविवाहित भाई बहन क्या जाते हैं आपके लिए विसर्जन करते हैं। अब विसर्जन करने के लिए समय जाएंगे तो जब भोजली ठंडा होता है तो हमारे लिए क्या गाया जाता है, भोजली गीत गाया जाता है। तो ये भोजली गीत गा, गाया जाता है। अब ये जो भोजली गीत होता है, भोजली, अब ये लिखा है भू और ये लिखा है जल, तो भू और प्लस जल दो वर्ड से लिखा है। तो इसमें यह भोजली क्यों बोया जाता है, अगर हम बोले कि ये क्यों बोया जाता है, तो ये क्या होता है, एक पूर्वानुमान होता है। पूर्वानुमान मतलब क्या चीज होता है आपके लिए, प्री एस्टिमेशन होता है। प्री एस्टिमेशन किसका, कि भूमि में, भूमि में कितना जल है। तो जब लोग भोजली बोते हैं तो ये देखते हैं क्या इस साल सूखा पड़ेगा। अगर आप क्या लगाए, भोजली लगाए और भोजली आपके लिए घना नहीं हुआ, आपके लिए डेंस नहीं हुआ, तो हम देखते हैं कि अगर वो डेंस जर्मेशन नहीं है, घना उसका आपके लिए अंकुरण नहीं है, मतलब इस साल आपके लिए क्या है, सूखा पड़ने वाला है या फसल अच्छा नहीं होगा। दूसरा, जब अपन क्या करते हैं, भोजली बोते हैं तो उस जगह को देखते हैं क्या ये ज्यादा पानी सोख रहा है क्या। अगर वो ज्यादा पानी सोखेगा मतलब एकदम टू क्लियर है कि इस साल पानी की कमी पड़ने वाली है। तो लोग हमारे यहाँ जो आप ऋषि वर्ड सुने हो, रिसर्च वर्ड सुने हो, तो रिसर्च वर्ड जो है ऋषि वर्ड से बना है। हमारे यहाँ के जितने ऋषि थे वो पहले रिसर्च करके बैठे थे। अब लोगों को क्या इसको बताना पढ़ाना है आपके लिए क्या था, थोड़ा प्रॉब्लमेटिक था, क्योंकि हर आदमी क्या है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में गैप आता है। तो हम क्या बना दिए, त्योहार बना दिए भोजली, जिससे लोग क्या कर रहे, रिसर्च करके पहले ही जान ले। लोग आज के लोग इसकी वैल्यू नहीं जानते, लेकिन आज भी गाँव में भोजली का रोपण किया जाता है और बहुत अच्छे से इसका क्या किया जाता है, आयोजन। तो देखिए अब ये हमको याद रखना है भोजली। तो अगर भोजली को देखिए अपन तो क्या है अपन के लिए, अच्छा इसमें अपन एक चीज बता रहा था, ये भोजली, ये जो भोजली गीत आता है तो भोजली भूजल, तो जल से याद रखना अपन को गंगा मैया, तो ये हमारे लिए क्या होती है, गंगा मैया, तो ये अपन को याद रखना गंगा मैया।
तो अपन को <clears throat> याद रखना भूजल, भूजल से याद रखना अपन को गंगा मैया। तो इसमें क्या किया जाता है, गंगा मैया, गंगा मैया शब्द का उच्चारण बार बार होता है, तो ये अपन को याद रखना। जब और याद में याद रखना, जब भोजली का विसर्जन किया जाता है तो कुछ आपके लिए भोजली क्या करते हैं, लेके आते हैं और लोग एक दूसरे के कान में डालते हैं और यहीं से क्या होता है आपके लिए भोजली बदते हैं। तो ये भोजली बदना अपन को याद रखना है जी, ठीक है। तो ये अपन को याद रखना भोजली। तो अब भोजली, भोजली सावन शुक्ल पक्ष नवमी को भोजली रोपण किया जाता है तथा भादो शुक्ल कृष्ण पक्ष प्रथमा को विसर्जन किया जाता है। भोजली आगामी वर्ष के फसल की स्थिति और भूमि के जल का क्या होता है, पूर्वानुमान होता है। भोजली के विसर्जन के समय भोजली गीत गाया जाता है जिसमें गैया में, सॉरी गंगा मैया शब्द का उच्चारण बार बार होता है। नवरात्रि जैसे प्रतिदिन इसमें क्या करते हैं, भोजली की पूजा करते हैं और उसमें जल डाला जाता है। इसमें जो लिखा हूं देखो, अविवाहित भाई बहन के द्वारा भोजली का विसर्जन कहाँ, नदी या तालाब में किया जाता है, जिसमें भोजली गीत गाया जाता है और देवी गंगा देवी गंगा लहर तुरंगा। और इसके साथ क्या किया जाता है, एक दूसरे के कान में खोज के अपन क्या करते हैं, भोजली बतते हैं। मतलब भोजली हमारे लिए मित्रता का एक प्रतीक होता है, बोलो या सुनो। तो हमको ये भोजली को अपन को देखते देखते चलना। तो देखिए भाई, आप दो नंबर में ऐसे लिखेंगे, चार नंबर में इसको ऐसे एक्सटेंड करेंगे। तो जब हमको चीजें थोड़ी बेहतर ढंग से आती है ना, तो हम ज्यादा से ज्यादा बेहतर नंबर पाते हैं। देखिए यही तो हमको दूसरों से अलग बनाता है। अब अगर हम लोग पढ़े पोला, पोला अपन देखे हैं ना जी, पोला। अब बोलोगे सर पोला कब आता है, सर तीजा पहले आता है कि पोला पहले आता है? हम लोग बोलते जरूर हैं कि तीजा उसके बाद पोला, तो ऐसा नहीं होता भैया। पोला, पोला जो है आपके लिए बाद में होता है, तो अपन को याद रखना तीजा और दूसरा याद रखना अपन को पोला, लेकिन पोला पहले होता है हमारे लिए। तो ये पोला कब होता है, तो अगर इसकी तिथि देखा जाए तो तिथि हमारे लिए क्या होता है आपके लिए, भादो अमावस्या। भादो अमावस्या में क्या किया जाता है, पोला मनाया जाता है। अब देखो ऐसा वर्ड सुने होंगे आप लोग कि तीजा पोरा होता है करके, तीजा पोरा, तीजा पोरा से लोग क्या समझते हैं कि सर ये जो है आपके लिए महिलाओं का पर्व है। ना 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 ना, तीजा पोरा उसमें आप देखना मम्मी लोग जो माताएं होती हैं हमारे यहाँ, जो हमारी बड़ी दीदियां होती है, बहनें होती हैं, जिनका विवाह हो चुका रहता है, वो अपने लिए कहाँ जाती हैं, अपने ससुराल से मायके जाती हैं। ससुराल से मायके जाती हैं मतलब इधर हस्बैंड भी आपके लिए क्या हो गया, फ्री हो गया, और पत्नी जो है वो कहाँ पे आपके लिए मायके जाके फ्री हो गई। दोनों दोनों चारे दो चार दिन तो अपने मन से जिएंगे, अपने अच्छे से जिएंगे करके। तो यहाँ पे याद रखना ये किसका पर्व है, तो ये माताओं का पर्व नहीं है, ये कृषकों का पर्व है। सॉरी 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 कृषकों का पर्व है, कृषकों का पर्व है, मतलब किसानों का, फार्मर का ये पर्व है। और पोला, पोला का मतलब होता है जी गर्भ धारण करना। तो गर्भ धारण क्या करता है, तो इस दिन हमारे यहाँ जो धान आता है, धान की बालियों में, धान की जो बालियां हैं वो आना चालू होती है, या धान में फल लगना चालू होता है, धान में फल। तो ये अपन को याद रखना।
तो ये अपन को याद रखना है यहाँ से। तो पहला तिथि, दूसरा याद रखना कौन। अब तीसरा इसमें क्या चीज, इसमें अगर पूजा होता है तो इसमें शिव गौरी की पूजा होती है, शिव गौरी की पूजा, शिव गौरी की पूजा होती है। अब एक होता है तीजा और दूसरा होता है पोरा। तो इसमें अगर व्यंजन देखा जाए तो व्यंजन हमारे लिए क्या चीज होता है जी, अगर पोला देखा जाए तो अपन क्या बोलते हैं तीजा पोरा, और अपन बोलते हैं ठेठरी खुरमी। तो इसमें खुरमी, खुरमी लोक व्यंजन बनाया जाता है। खुरमी किससे बनता है, गेहूं से। और याद रखना ये किसमें, गेहूं, और गेहूं के साथ इसमें रहता है गुड़, इसीलिए ये क्या रहता है आपके लिए स्वाद में मीठा रहता है। तो ये अपन को याद रखना। अब देखो हम बोल रहे हैं कि पोला, पोला में आप देखना कि अपन क्या बोलते हैं, नंदिया बैला बोलते हैं। तो इसमें क्या होता है, बैलों की पूजा की जाती है, बैलों की पूजा। और बैलों की पूजा करने के साथ बैलों को विशेष रूप से सजाया जाता है, बैलों को विशेष रूप से, विशेष रूप से सजाया जाता है। तो ये अपन को याद रखना, विशेष रूप से सजाया जाता है या डेकोरेट किया जाता है। और कहीं कहीं पे आप देखोगे तो बैल प्रतियोगिता, बैल प्रतियोगिता का भी क्या किया जाता है, का भी आयोजन किया जाता है। तो ये आपको याद रखना, बैल प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। तो ये हमको इतनी सारी चीजें याद रखना है, कहाँ से आपके लिए पोला। अब अगर अपन पोला को लिखना चालू करें, जैसे हम हमेशा लिखते हैं, तो पोला अगर दो नंबर पोला क्या है, भादो अमावस्या को मनाया जाता है, कृषकों का त्योहार है और बैलों को विशेष रूप से सजाया जाता है। मिट्टी, हाँ ये याद रखना कि ये जो बैल बनाते हैं अपन किससे बनाते हैं, मिट्टी से बनाते हैं। मिट्टी से बने बैल और पोरा की पूजा की जाती है, बैल प्रतियोगिता का आयोजन किया जाता है। व्यंजन के रूप में खुरमी बनाया जाता है जो गुड़ और गेहूं आटा से बनता है और स्वाद में क्या होता है हमारे लिए मीठा। उसके बाद हम बोले थे कि बैला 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 को सजाया जाता है, तो इसीलिए खिलौने के रूप में क्या किया जाता है, बैलों को घर घर में ले जाया जाता है, अदले बदले में स्वच्छा अनुसार पैसा। जैसे बच्चे क्या करते हैं, एक दूसरे घर आते हैं पोला आपके लिए, तो एक दूसरे को क्या किया जाता है, पैसा दिया जाता है। और मिट्टी के पोले को महिलाओं द्वारा विसर्जित किया जाता है। यह मनुष्य और पशु प्रेम के मध्य प्रेम और अपनेपन का परिचायक है। ये आप अच्छा वर्ड लिख सकते हो, क्योंकि अगर हम लोग क्या कर रहे हैं, पशुओं की पूजा कर रहे हैं, पशुओं के साथ एक साथ करते हैं, तो ये हमारे लिए अच्छा चीज होता है। तो ये हमको याद रखना है जी, ठीक है। तो आगे बढ़े क्या, तो ये हमको याद रखना है पोला। अब पोला, पोला के बाद अगर अपन चले हल षष्ठी के लिए, हल षष्ठी, हल षष्ठी, तो ये अपन को याद रखना है हल षष्ठी, या इसी को अपन बोलते हैं क्या, कमर छठ। तो ये अपन को याद रखना हल षष्ठी, या अपन को याद रखना कमर छठ। ये क्या चीज होता है थोड़ा सा समझने की कोशिश करें अपन। देखिए हल षष्ठी सबसे पहले याद रखना तिथि, तो इसको अपन क्या करते हैं, भादो कृष्ण पक्ष अपन षष्ठी छठवें दिन क्या किया जाता है, मनाया जाता है। कमरछठ इसी दिन क्या है, छठ, छठ में याद रखना है, इसी में बलराम जी की जयंती है, बलराम जी की जयंती होती है, इसी दिन उनका हैप्पी बर्थडे होता है। तो ये हमको याद रखना, पहला तिथि, तिथि के बाद याद रखना अगला पहला तिथि, दूसरा ये कौन मनाता है, तो ये जो हलषष्ठी होता है ये, ये क्या होता है, इसी को कमरछठ बोलते हैं। तो कमर, तो ये हमको याद रखना हमारी ममतामयी, ममतामयी माताओं का पर्व है, ममतामयी माताओं का पर्व। अब माताएं का पर्व बोल रहा है तो किसके लिए मनाया जाता है, तो किसके लिए, अपने बच्चों के, अपने बच्चों के। अभी दो चीज होता है, पहला दीर्घायु जीवन, दीर्घायु जीवन, और दूसरा याद रखना लंबे आयु की कामना के लिए, लंबे आयु की कामना के लिए। ये दो चीज के लिए किया जाता है आपके लिए क्या, हलषष्ठी। अब हलषष्ठी में देखोगे इसमें पूजा, तो अगर आप इसमें पूजा देखोगे तो इसमें क्या होता है, शिव और गौरी की पूजा की जाती है, शिव गौरी की। अब ये शिव गौरी की पूजा कैसे किया जाता है, सगरी निर्माण करके। सगरी मतलब क्या होता है, एक कुंड होता है जो मिट्टी को क्या किया जाता है, जमीन को खोद कर, जमीन को खोद कर क्या किया जाता है, बनाया जाता है। और इसी में आप देखोगे विशेष रूप से प्रसाद, तो इसमें प्रसाद के रूप में देखोगे तो आपके लिए क्या होता है, पसहर चावल। ये पसहर चावल देखना, ये पसहर चावल ये क्या होता है, बिना जुताई के होता है, बिना जुताई के, बिना जुताई वाला। और याद रखना इस दिन अगर दूध का प्रयोग किया जाएगा, दही का प्रयोग किया जाएगा, इसमें घी का प्रयोग किया जाता है, तो ये सब के सब किससे होते हैं, भैंस से होता है। इसलिए क्योंकि इस दिन क्या है, बलराम जी की जयंती है, तो बलराम जी की जयंती होने के कारण इस दिन गाय और बैल दोनों को क्या रहते हैं, रेस्ट रहते हैं, तो ये दोनों रेस्ट में रहते हैं। तो इस दिन गाय और बैल के जगह अपन क्या कर रहे हैं, भैंसा का प्रयोग कर रहे हैं। इसीलिए हमारे पास किसी भी गाय जो होती है उसका दूध, दही और घी का प्रयोग नहीं किया जाता। उस दिन किसका प्रयोग किया जाता है, भैंस का प्रयोग किया जाता है। बोलो या सुनो, तो हमको यहाँ से याद रखना। अब देखो अगर मैं क्या करूं, हल षष्ठी, अब देखो हल षष्ठी बोल रहे हैं अपन, तो देखो हल षष्ठी, षष्ठी, षष्ठी से याद रखना इसमें छह, इसमें छह प्रकार के, छह प्रकार के क्या किया जाता है, खाने का प्रयोग किया जाता है, छह प्रकार के खाने का प्रयोग। अब छह प्रकार के खाने, छह प्रकार का भोजन होता है, छह प्रकार की भाजी होती है, छह प्रकार की कहानियां सुनाई जाती है और बच्चों को छह प्रकार के खिलौने बांटे जाते हैं। ये इसमें तो छठ, तो कमर छठ, इसमें पूरा छह छह वाली चीजें होंगी करके। अरे यार सुनो, तो ये हमको याद रखना है। तो ये अगर हम लोग चले किसके लिए, हलषष्ठी, तो हलषष्ठी भादो कृष्ण पक्ष षष्ठी की तिथि मनाया जाता है, जिसे हलषष्ठी, कमरछठ या हलछठ भी कहा जाता है। ये ममतामयी माताओं का पर्व है जो अपने संतान के दीर्घायु जीवन और उत्तम स्वास्थ्य की कामना के लिए व्रत रखती हैं, जिसमें महिलाएं कुंड या सगरी बनाकर किसका, शिव और पार्वती की पूजा करते हैं। हलषष्ठी में किसका, पसहर चावल, दही, मऊहा, चना, उड़द दाल, लाई आदि छह प्रकार की भाजी आदि का क्या किया जाता है, सेवन किया जाता है माताओं के द्वारा। और उसमें भैंस के दूध का विशेष प्रयोग किया जाता है। ये क्या आपके लिए, यह पर्व माता के संतान के असीम स्नेह और आशीष की अभिव्यक्ति है, तो ये पर्व मनाया जाता है। तो मैंने एक छोटा सा कोशिश किया कि आपको चीजों को बेहतर ढंग से आपको पढ़ा पाऊं, बता पाऊं। तो अपन क्या करें, चीजों को थोड़ा सा अभी हमारे लिए मेन जरूरी है कि हम क्या हो जाएं, थोड़ा धीरे हो जाएं, रिलैक्स हो जाएं। हम क्या कर रहे हैं, बहुत दिन से बहुत ज्यादा पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। मैं Mains लिखा हूं, मैं जानता हूं कि Mains में किस प्रकार की समस्याएं आती है। सबसे पहले तो अपने को अपना दिमाग कूल करके चलना। दूसरा बात, जितनी चीजें जी, कई चीजें हमारे हाथ में नहीं होता, हम ज्यादा से ज्यादा मेहनत कर सकते हैं, लेकिन जब ऊपर वाला देता है तो सब चीजें उनके ऊपर डिपेंडेंट होती है। तो हमको बहुत ज्यादा हाई प्रेशर में काम नहीं करना है। चाहे आप धोनी को देखोगे, धोनी सबसे अच्छा अगर आपके पास कैप्टन बना है और विराट कोहली अगर सबसे अच्छा प्लेयर बना है, तो दोनों में खास बात थी कि दोनों को दोनों मेहनत करते रहे। लेकिन धोनी को आप देखोगे, वो मैच अगर ज्यादा जीता है तो कूल रहता था। और आप देखना कि अगर आप सोचते हो कि सर अग्रेसिव होके ज़्यादा एकदम लालायित होके अपन क्या करें पेपर दे, तो पेपर वैसा नहीं निकलता। कारण ये है कि कभी भी जब आप युद्ध में जाओगे तो युद्ध में जो मेजर होता है बहुत शांत होता है, ज़्यादा अग्रेसिव नहीं होता, लेकिन वो अपने क्या करता है, सैनिकों को क्या देता है, बल देता है। तो हमको कुछ गलतियां हमने भी करी है, जब हम पेपर देते थे तो हमको क्या क्या समस्याएं, तो हम ये चीज़ देखते हैं, हम ज़्यादा एग्रेसिव होकर पढ़ाई करते नहीं, दिमाग को शांत रखना है, अपने घर परिवार वालों से, अपने मित्रों से, अपने दोस्तों से, यारों से बात करना है, थोड़ा समय अपने लिए निकालना है और कोशिश जरूर करना है कि अगर डेली हम 10-15 मिनट 20 मिनट क्या कर सकते हैं, योगा प्राणायाम कर सके, मन को चित्त को शांत करने के लिए। अभी आपको टॉक्सिक या निगेटिव लोगों से दूर रहना है। अभी आपके लिए जैसे इंस्टा में ट्रेंड चलता है ना कि पूरा ग्रीन फॉरेस्ट है करके या ग्रीन फ्लैग है, तो हमको ऐसे ग्रीन फॉरेस्ट है या ग्रीन फ्लैग वाले जो लोग हैं उनकी हमको जरूरत है। उनका एक छोटा सा छोटा सपोर्ट अभी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और हम बहुत दिन से तैयारी करते रहते हैं, प्री प्रीलिम्स के बाद Mains, तो ये जो Mains Mains के बाद हम इंटरव्यू, तो ये एक पूरा दौर है जी। आप जब तैयारी करते हो तो आपको 12 से 18 महीना, लेकिन हम 2-3 बार दिए रहते हैं, तो ये पूरा जो पेपर है आपके लिए 3-4 साल का एक पूरा टाइम ले लिया रहता है। इसमें व्यक्ति जो है सब चीजों को त्याग करके आपके लिए क्या एक साधना के रूप में, एक तप के रूप में बैठा रहता है। और आप देखोगे जब आप देखते देखते पढ़ते पढ़ते चलोगे तो आप अपने आप को एक बेहतर व्यक्ति के रूप में पाते हो। तो आप जीवन में जो भी सफल हो ना हो, सफलता हमारे पास आती है, सफलता हमसे दूर आती है, लेकिन जो लोग एकदम लगे हुए रहते हैं, मेहनती होते हैं, जुनूनी होते हैं, उनको एक ना एक दिन सफलता मिलती है। तो मैं जरूर चाहूंगा कि आप इस बार बहुत अच्छे से शांत मन से पेपर देने के लिए जाएं और आपका जो पेपर है उसको सफल बना के आए करके।
तो कंपटीशन Community और Komal Sir भी यही चाहते हैं कि आपका जो पढ़ाई है वो रुकना नहीं चाहिए। और मैं चाहता हूं कि ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप एक लाइक एक कमेंट करके जाएं, चाहे आप अभी देख रहे हैं, एक हफ्ते बाद देख रहे हैं, एक महीने बाद दे रहे हैं या एक साल बाद देख रहे हैं, चूंकि ये वीडियोस हमेशा चैनल पर रहते हैं और जब कोई टीचर वापस आता है मैं भी अपने इस वीडियोस पुराने देखता हूँ कि क्या मैंने किसी एक बच्चे को एक बच्चे को भी हेल्प किया तो वो बच्चा जो हेल्प रहता है मेरे लिए फ्रूटफुल रहता है। तो मैं बस देखता हूँ कि क्या मैं अच्छा कर पाया करके। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और जरूर कमेंट जरूर करना। और मैं आप सबके Mains के प्रोग्राम के लिए, मैं आप आपके Mains पेपर के लिए आप सबको शुभकामनाएं देता हूं। और बस आपके लिए एक ही प्रे करूंगा कि आप मन को शांत रखें और पूरे ईमानदारी से मेहनत करते करते जाएं, क्योंकि बोला जाता है कि आज नहीं तो कल, लेकिन आपके किए गए मेहनत का जरूर मिलता है फल। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय जोहार और जय छत्तीसगढ़।